हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में bihar daroga new vacancy और bihar police constable new vacancy के बारे में बात करने वाले हैं, क्योंकि bihar daroga और bihar police constable दोनों के नई भर्ती के रिलेटेड बहुत ही बड़ी अपडेट आई है। सभी को पता है कि पुलिस के अंतर्गत जो भी भर्ती आती है वह गृह विभाग यानी कि होम डिपार्टमेंट के अंतर्गत निकाली जाती है। गृह विभाग की ओर से मंजूरी मिलने के बाद ही पुलिस के अंतर्गत भर्ती निकाली जाती है, चाहे वह कांस्टेबल की भर्ती हो या दरोगा की भर्ती हो। गृह विभाग यानी कि होम डिपार्टमेंट से मंजूरी मिलने के बाद ही कांस्टेबल और दरोगा की भर्ती निकाली जाती है। गृह विभाग की ओर से पदों का ब्यौरा देने के बाद यानी कि कितने पोस्ट पर भर्ती होगी, इसका ब्यौरा गृह विभाग की ओर से मिलने के बाद संबंधित आयोग जिस प्रकार से सीएसबीसी आयोग के द्वारा कांस्टेबल रैंक की भर्ती कराई जाती है, बीपीएसएससी आयोग के द्वारा दरोगा रैंक की भर्ती कराई जाती है, तो संबंधित आयोग के द्वारा उस पोस्ट पर भर्ती निकाली जाती है। तो बड़ी अपडेट यह है कि गृह विभाग की ओर से पदों का ब्यौरा दे दिया गया है। टोटल कितने पोस्ट पर भर्ती होनी है, यानी कि कांस्टेबल के टोटल कितने पोस्ट रहने वाले हैं, दरोगा के कितने पोस्ट रहने वाले हैं, इसके बारे में जानकारी गृह विभाग की ओर से दे दी गई है। तो चलिए आप सभी को जानकारी देते हैं कि bihar police constable के टोटल कितने पोस्ट रहने वाले हैं, bihar daroga के टोटल कितने पोस्ट रहने वाले हैं और ये दोनों भर्ती यानी कि bihar police constable और bihar daroga की भर्ती कब आएगी, सारी जानकारी इस वीडियो में आप सभी को मिलने वाली, इसलिए आप सभी वीडियो को पूरा बस देखिएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आप सभी देख सकते हैं कि bihar daroga और bihar police constable की न्यू वैकेंसी के बारे में जानकारी आज के न्यूज़पेपर में दी गई है। इसमें कहा गया है कि बिहार के विभागों ने भेजा रिक्त पदों का ब्यौरा, साल के अंत तक होगी बम्पर बहाली। इसमें आगे कहा गया है कि प्रदेश में सरकारी नौकरी को लेकर इन दिनों बयानबाजी तेज है, सरकार भी नौकरी सृजन करने के लिए कोशिश कर रही है। गृह विभाग ने कुछ दिन पहले संबंधित विभागों और जिला से रिक्तियों का ब्यौरा मांगा था और सभी ने अब ब्यौरा भेज दिया है। अब बिहार में पुलिस विभाग में बारह हजार रिक्तियों का ब्यौरा भेजा है, जिसमें सब इंस्पेक्टर, सार्जेंट, सहायक जेल और दस हजार सिपाही के पद शामिल है। तो टोटल बारह हजार पोस्ट का ब्यौरा गृह विभाग की ओर से दिया गया, जिसमें कि कांस्टेबल के दस हजार पोस्ट रहने वाले हैं, वहीं दरोगा के दो हजार पोस्ट रहने वाले हैं। उसके बाद आगे कहा गया कि कृषि विभाग ने साढ़े आठ सौ रिक्तियों का ब्यौरा भेजा है। बिहार सरकार में सबसे ज़्यादा रिक्तियां शिक्षा विभाग में है, जहां एक लाख अस्सी हजार शिक्षकों के खाली पड़े पदों पर जल्द ही नियोजन प्रक्रिया शुरू होने वाली है। कुल चालीस हजार पाँच सौ छः प्रधान शिक्षकों का भी शिक्षा विभाग और बीपीएससी ने ब्यौरा भेजा है। इन पदों पर भी जल्द बहाली शुरू हो सकती है। विभागीय सूत्रों की माने तो सितंबर से शिक्षक नियोजन के सातवें चरण की बहाली प्रक्रिया शुरू हो सकती है, जिसमें सबसे पहले प्रारंभिक स्कूलों में खाली पड़े पदों को भरा जाएगा। इसके साथ ही पुलिस विभाग में बारह हजार रिक्तियों का ब्यौरा भेजा है, जिसमें सब इंस्पेक्टर, सार्जेंट, सहायक जेल और दस हजार सिपाही के पद शामिल है। वहीं कृषि विभाग ने साढ़े आठ सौ रिक्तियों का ब्यौरा भेजा है, जिसमें प्रखंड कृषि पदाधिकारी, कृषि समन्वयक, सांख्यिकी समन्वयक शामिल है। वहीं वर्षों से राजस्व विभाग में सर्वेक्षण अमीन के पद भी खाली पड़े हैं, इस पर भी जल्द बहाली शुरू होगी। विभाग ने 2000 से ज़्यादा सर्वेक्षण अमीन का ब्यौरा भेज दिया है। शिक्षा विभाग के बाद दूसरा सबसे ज़्यादा बहाली करने वाला विभाग स्वास्थ्य विभाग होगा, जहां एक साथ लगभग 12,000 बहाली होनी है। विभाग ने इसका ब्यौरा भी सामान्य प्रशासन विभाग को भेज दिया, यानी आयुष चिकित्सक, नर्स, लैब टेक्नीशियन की बहाली होगी। इसके साथ ही जल्द ही तकनीकी सेवा आयोग बीपीएससी समेत सभी विभागों में वैकेंसी निकाले जाने की तैयारी है। तो पुलिस विभाग में टोटल 12,000 पोस्ट पर भर्ती आने वाली है, जिसमें कि 10,000 पोस्ट आप सभी के कांस्टेबल के रहने वाले हैं, वहीं 2,000 पोस्ट आप सभी के दरोगा के रहने वाले हैं। अगर बात करें bihar police constable और bihar daroga की भर्ती कब तक देखने को मिल जाएगा, तो ये दोनों भर्ती आप सभी को दो महीने के अंदर देखने को मिल जाएगा। दो महीने के अंदर आप सभी को bihar police constable और bihar daroga की भर्ती देखने को मिल जाएगा। तो चलिए आज का अपडेट समाप्त करते हैं। bihar police constable भर्ती और bihar daroga भर्ती के रिलेटेड जैसे ही और लेटेस्ट अपडेट आएगी हम आप सभी को वीडियो के माध्यम से जानकारी दे देंगे। इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।